हेलो दोस्तों, this is Prem Sodhani coming up with next round of news simplified. यहाँ पे हम कोई भी टॉपिक लेते हैं और आपको बहुत ही कम टाइम में उसे बहुत सिंप्लीफाइड मैनर में समझाते हैं। तो आज के इस इशू में हम बात करने वाले हैं Afghanistan का फॉल हो चुका है, मतलब वो Taliban के हाथों में जा चुका है पूरी तरह से, और क्या इसके साथ साथ डेवलपमेंट्स हैं इस न्यूज़ से रिलेटेड हम बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे क्या इम्प्लीकेशंस होने वाले हैं सभी मेजर stakeholders पर जो भी वहाँ पे मौजूद थे, चाहे वो China हो, रशिया हो, यूएस हो, पाकिस्तान हो, चाहे वो खुद Afghanistan हो। तो सभी वन बाय वन हम बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। उस शुरू करने से पहले आप सभी को 15 अगस्त यानी कि हमारे इंडिपेंडेंस डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं, और I hope आपने इसको अच्छे से एंजॉय किया होगा। हमारा फेस्टिवल है, national festival. So once again wishing you all the you know happy Independence Day. अब हम बात करते हैं किस तरह से Afghanistan जो है डे बाय डे Taliban के हाथों में जाता गया। हमने देखा कि अब जो पहले Taliban था वो सिर्फ सदर्न Afghanistan में पावरफुल था, वहाँ पे वो कब्जा जमा रहा था क्योंकि उसको पाकिस्तान से सपोर्ट थी और पाकिस्तान जो है वो सदर्न में पड़ता है Afghanistan के, तो वहाँ वाले एरिया में कब्जा होना समझ में आ रहा था। लेकिन Taliban जो है वो धीरे धीरे आगे बढ़ता गया और अभी हाल ही में उसने नॉर्दर्न जो प्रोविंसेस हैं Afghanistan के उनको वन बाय वन स्टार्ट किया कैप्चरिंग करना। उसमें आपका कुंदुज हो गया, तालोकान हो गया। अब इसके बाद उसने फाइनली सैटरडे को मज़ार शरीफ, जो कि रिंग रोड का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, उसको कब्जा लिया। फिर वो Afghan में जो कैपिटल है Kabul, उसकी तरफ बढ़ निकले। अब बात करते हैं जब वो कैपिटल सिटी में आए तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट है यहाँ का, इसके साथ यूके की एम्बेसी है, USA की एम्बेसी है। इसके साथ साथ यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिजनर प्रिजन है, that is पले चरखी। और इस पले चरखी में बहुत सारे आईएसआईएस और अलकायदा के टेररिस्ट जो हैं वो बंद थे जेलों में, लेकिन जैसे ही तालिबानी यहाँ पे आते हैं तो इन्हें भी रिलीज कर दिया जाता है। मतलब जो सिचुएशन पहले से इतनी ख़राब थी उसमें आप ये समझ लीजिए कि और ज़्यादा ऐड कर दिए हैं इन्होंने तालिबानी फाइटर्स के साथ साथ। अब अलकायदा प्लस आपका आईएसआईएस वो भी यहाँ पे पिक्चर में आ जाता है। तो वन बाय वन करके बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि क्या होगा इस वीडियो में। सबसे पहले तो बैकग्राउंड ऑफ the news हम समझेंगे कि कैसे हुआ है। दूसरा हम बात करेंगे कि कैसे इम्प्लीकेशंस होंगे, नया Afghan कैसा होगा, यूएस के लिए सिचुएशन क्या होगी, India, सभी मेजर stakeholders के ऊपर हम इसका इंपैक्ट देखने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले देखिए एडवांसिंग ऑफ द Taliban अगर आप समझेंगे तो ये जो सदन जो Taliban है, सदन जो Afghanistan है, ये ऑलरेडी कब्जे में था। और ये आपको पता होगा ये पश्तून ट्राइब से बिलोंग करते हैं, जो मोस्टली तालिबानी है वो पश्तून ट्राइब से बिलोंग करते हैं। और ये पश्तून ट्राइब जो है इस बॉर्डर एरिया में रहती है, यानी ये पाकिस्तान में भी रहते हैं और Afghanistan में भी रहते हैं। और पाकिस्तान का इनको इनडायरेक्ट सपोर्ट होने के पीछे एक रीजन ये भी है क्योंकि ये पश्तून लेड तालिबानी फाइटर्स हैं। ओके, अब इसके बाद हम देखते हैं कि ये धीरे धीरे जो है इस नॉर्दर्न जो इलाका है Afghanistan का उसमें कब्जा करना स्टार्ट करते हैं। और अभी इन्होंने सैटरडे को मज़ार शरीफ जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ की एक टेरिटरी है उसको कैप्चर किया। उसके बाद ये लोग पहुंचते हैं Kabul की तरफ और Kabul में आते ही एक बगराम एयरपोर्ट है जिसमें यूएस की पूरे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट थे, उनके फाइटर क्राफ्ट्स और उनका जो भी अम्यूनिशन था सारा यहीं पे था। अब वो बागाराम में जैसे ही पहुंचते हैं और वहाँ पे जो सोल्जर्स होते हैं वो without giving them a good fight surrender करते हैं। और इसके साथ ही बगाराम जैसा एक इम्पोर्टेंट और स्ट्रेटेजिक लोकेशन तालिबानी फाइटर्स के हाथ में आ जाती है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे आपको बताया कि जब वो Kabul पहुँचते हैं तो एक प्रिजन को भी पूरी तरह से फ्री कर देते हैं, अलकायदा और आईएसएस, आईएस के टेररिस्ट भी फ्री कर दिए जाते हैं। अब जो Afghanistan है, न्यू Afghanistan, उसमें अब पूरी तरह से Taliban आ चुका है। इसके बाद सबसे बड़ा अगर हम बात करें तो यूएस का ब्लंडर। तो यूएस जो है वो इतना बड़ा ब्लंडर कमिट करेगा ये किसी ने सोचा नहीं था, क्योंकि अभी कुछ हफ्ते पहले ही यूएस के प्रेसिडेंट बाइडन से जब पूछा गया था, जर्नलिस्ट ने पूछा था कि आप Afghanistan छोड़ के जा रहे हैं तो उसके पीछे जो Afghan में गवर्नमेंट बनेगी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन दिखेगा, मतलब आपको वहां पे अभी रहना चाहिए। तो वो बोलते हैं कि लगभग हमारे वहां पे तीन लाख फाइटर्स हैं, यूएस जो ट्रेंड हैं, थ्री लाख फाइटर्स हैं, और जबकि जो तालिबानी लड़ाके हैं वो साठ से पिचासी हजार हैं। तो हम बहुत अच्छी पोजीशन में हैं and we are well equipped, तो हमें कोई डरने की बात नहीं है। अभी कुछ हफ्ते पहले ही बयान आता है और अब ऑल ऑफ सडन जो है वो किस तरह से खाली करते हैं और सवाल लग जाता है इन तीन लाख फाइटर्स पर कि क्या यूएस ने इनके ऊपर कैसा इन्वेस्टमेंट किया था कि ये एक फाइट भी नहीं दे पाए और सिर्फ सरेंडर करना ही इनको सिखाया गया, ऐसा लग रहा है। तो वो जो थ्री ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट है यूएस का, वो यहाँ पे कहीं दिख नहीं रहा। जब खास करके बात आई लड़ने की तो वो ग्राउंड पे लड़े ही नहीं है, एक के बाद एक सिटी जो है वो सरेंडर हुई है। अभी खास करके रिसेंट में अगर हम देखें तो यही कुछ हुआ है। और इसके बाद देखिए यूएस कहता है अपनी एम्बेसी वाले ऑफिशियल्स को कि आप वहां पे जो भी सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स हैं उनको जलाइए ताकि वो Taliban के हाथ ना लगे और हम जो है इवैक्यूएशन का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो ये जो 2001 में यूएस घुसता है Afghanistan में और इन्वेड करता है और डिक्लेयर करता है कि we are actually fighting a global war on terror, है ना, और जिसको ये नाम देते हैं operation enduring freedom, endure freedom. अब इसके बाद जस्ट 20 साल तक ये थ्री ट्रिलियन डॉलर इन्वेस्ट करते हैं सिक्योरिटी पर्सनल्स पर और वहां पे जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है उन सब पे। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है कि इनका जो मैनर ऑफ इवैक्यूएशन है, भागने का जो तरीका है, वो कहीं ना कहीं एक इंसिडेंट की याद दिलाता है जो आप देख सकते हैं। साइगोन जो अभी वियतनाम है उसकी कैपिटल है हो चिन मिन सिटी, ये पहले साइगोन के नाम से जाना जाता था और 1975 के वियतनाम वार में यूएस कुछ इसी तरह से भागा था वियतनाम को छोड़ के। तो साउथ वियतनाम जो था वो कब्जे में आ गया था, नॉर्थ वियतनाम के अंडर में आ चुका था। और यूएस जब वहां से भागा तो ये ये आप पिक्चर अगर देखें तो वो सिमिलर पिक्चर ही है। आप देखिए वो अपने लोगों को कैसे इवैक्यूएट कर रहे हैं, और सेम यहाँ पे आप देखेंगे तो यूएस जो है अपने एम्बेसी से इवैक्यूएट कर रहा है। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे smoke, that is nothing but कि वो पेपर जला रहे हैं, वो उसका स्मोक है। सो एक्चुअली में इसके बाद यूएस की जो क्रेडिबिलिटी है that comes under question mark. मतलब जो यूएस लेड नाटो फोर्सेज हैं या फिर यूएस के जो अलाइज हैं, जिसमें मैं India की भी बात करूंगा, वो अब आगे कैसे ट्रस्ट कर सकते हैं यूएस पे जो इस तरीके से भाग जाता है सिचुएशन में। तो अब आप खास करके India की बात करें तो India का जो Afghanistan में मिलिट्री प्रेजेंस है वो जीरो है, और उसने जो अपनी सिक्योरिटी है ना वो भी आउटसोर्स कर रखी थी यूएस के सोल्जर्स के, यूएस के सोल्जर्स को। अब वो खुद ऐसे भाग जाते हैं। अब आप सोचिए India की सिक्योरिटी जो है वो किस तरह से कॉम्प्रोमाइज हो गई है वहां पे। अब यूएस का सबसे बड़ा ब्लंडर है ये। After Saigon incident of 1975 this type of incident actually erodes the credibility of the US, है ना। तो आने वाले फ्यूचर में यूएस के लिए ये बहुत ही बड़ा चैलेंज होने वाला है, और खास करके बाइडन के लिए। प्रेसिडेंट बाइडन जो है वो कैसे इसका सामना करेंगे, कैसे जवाब देंगे, वो तो देखने वाली बात है। लेकिन यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन और खड़े होते हैं। एक तो ये कि जो यूएस ने इन्वेस्ट किया Afghanistan में, जो सिक्योरिटी में खर्च किया, वो कभी भी उन्होंने Afghan के सोल्जर्स को ट्रेन नहीं किया, वो अपने ही सोल्जर्स थे और अब वो अपने सोल्जर्स लेके निकल गए। अफगानी सोल्जर्स जो हैं वो कभी इस तरह से ट्रेन नहीं किए गए हैं कि वो टक्कर दे सके तालिबानीज को। तो पहला तो ये क्वेश्चन मार्क। दूसरा क्वेश्चन मार्क लगता है कि यूएस इस तरह से भागता है और उसके वन बाई वन करके हथियार हाथ लगते हैं Taliban के। जब जब वो अपना एरिया छोड़ के भागते हैं यूएस वाले, वो पीछे से हथियारों का जो जखीरा है वो Taliban को हाथ लगता जाता है। तो इस तरह से Taliban और मजबूत होता जाता है। तो दूसरा सवाल ये खड़ा होता है कि क्या ये इंटेंशनल तो नहीं है Taliban को इंटेंशनली बेनिफिट पहुंचाना। और उसके बाद हमें याद दिलाता है यूएस और Taliban के बीच की दोहा डील, जिसमें यूएस कहता है कि हाँ हम छोड़ के जा रहे हैं, और इस तरह से सडनली डिसअपियर होना, तो ये बहुत सारे सवाल छोड़ के जाता है पीछे USA के लिए। तो अब हम बात करते हैं कि Afghanistan के लिए क्या होने वाला है after the fall of Afghanistan, जो Taliban आ चुका है पावर में। तो देखिए सबसे पहली बात है कि तालिब जो हैं वो स्टूडेंट्स हैं, Islamic students, and they are very staunch follower of the Islam. मतलब वो शरिया लॉ को इम्प्लीमेंट करने में यकीन रखते हैं, नंबर वन। तो जब भी शरिया लॉ की बात आएगी ना तो विमेन की फ्रीडम वहाँ पे छिन जाएगी, और जो वहाँ पे बाकी सारी फ्रीडम्स हैं तो वो सारी छिन जाती हैं। और जब भी देखिए रिलीजियस फंडामेंटलिज्म पिक्चर में आता है ना, तो जो फ्रीडम है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, या फिर फ्रीडम आपकी किसी भी तरह की हो, वो हमेशा कॉम्प्रोमाइज़ होती है। तो इस तरह के रिलीजियस फंडामेंटलिस्ट जब वही गवर्नमेंट आएंगी तो इन सब ह्यूमन राइट वायोलेशन होगा, आपके जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो वायोलेट होंगे, एजुकेशन का राइट डिनाई किया जाएगा, और स्पेशली विमेन की जो कंडीशन है वो बहुत ही ख़राब होने वाली है। तो Afghan जो है बहुत ही ख़राब सिचुएशन में आ चुका है। दो हज़ार जब 1996 में पहली बार कैप्चर किया था Taliban ने Afghanistan को, उसके बाद जब ये दूसरी बार कैप्चर हुआ है तो अब फिर से वही फेज देखने वाला है Afghanistan, ऐसा अभी लग रहा है। अब बात करें अगर China की, तो देखिए China, रशिया और पाकिस्तान, इन तीनों की जो है ना ये एक तरह से आप ये कह दीजिए कि इनकी जॉइंट मतलब ऑपरेशन मान लीजिए अगर Taliban ने जीता है तो, क्योंकि देखिए China जो है उसके बहुत सारे स्टेक्स हैं Afghanistan में, खास करके उसका सबसे बड़ा जो प्रोजेक्ट है that is O B O R, one one belt one road initiative, जिसके तहत वो कनेक्ट करना चाहता है China को पूरे यूरोप से, और इस तरह से देख सकते हैं आप। उसके बाद ये मैरीटाइम जो इसका इनिशिएटिव है वो इस तरह से कनेक्टिविटी चाहता है पूरे यूरोप के साथ और एशिया के साथ। अब जब Afghanistan में उसका Taliban आ चुका है, Taliban is nothing but the Pakistan rule ही है। जब पाकिस्तान China इतने अच्छे अलाई हैं तो Taliban is definitely going to help the China to implement its project OBOR. तो OBOR का सक्सेस जो है अब यहाँ पे सुनिश्चित दिख रही है, नंबर एक। नंबर दो, China के लिए ये जरूरी था कि यूएस का इन्फ्लुएंस यहाँ से कम हो ताकि China पे प्रेशर कम हो जाए, तो ये एक बड़ी इनकी स्ट्रेटेजिक मैं कहूँगा कि जीत है। इसके बाद तीसरा अगर मैं आपको बताऊं तो Afghanistan जो है वो नेचुरल रिसोर्सेज में काफ़ी रिच रीजन है। तो China जो है वो तो is also known for its notorious activities है ना, स्पेशली माइनिंग में, तो वो अब Afghanistan में घुसने वाला ही है। तो China के लिए एक बहुत बड़ी विन है। इसके साथ ही साथ अगर आप देखेंगे China का यहाँ से प्रोजेक्ट गुजरता है सी पैक, जो India से होता हुआ जाता है, वहाँ पे भी इनको बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि Afghanistan का कब्जा होना एक तरह से ना साइकोलॉजिकली हेल्प करने वाला है पाकिस्तान को, ताकि पीओके से ये सी पैक प्रोजेक्ट बहुत जल्दी से जल्दी पूरा कर सकें। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट रशिया के लिए क्या इसमें खास बात है। तो रशिया को देखिए, यहाँ पे जब यूएसएसआर और यूएस के बीच में कोल्ड वॉर चल रहा था तो यूएस ने यूज किया था मुजाहिदीन का, और मुजाहिदीन ही बाद में आके बन जाते हैं तालिबानीज। तो in with the help of these Mujahideen US खदेड़ देता है यूएसएसआर को यहाँ Afghanistan से। लेकिन अब आप सिचुएशन देखें तो एक्चुअल में रशिया जो है वो सपोर्ट करता है तालिबानीज को, है ना, और वो काफ़ी कॉन्फ्रेंस के साथ चल रहा है और वो चाहता है कि इंट्रा Afghan सॉल्यूशन हो, यूएस को यहाँ से ख़त्म करा जाए, तो वो काफ़ी हद तक सक्सेसफुल हो गए हैं। और रशिया ने इसके लिए बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव्स भी लिए। फॉर एग्जाम्पल आप कहें अभी रिसेंटली एक मीटिंग हुई ट्रोइका ट्रोइका प्लस, तो वो रशिया लेड ही एक इनिशिएटिव था जिसमें India को नहीं बुलाया गया था, जिसके बारे में हमने वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आप जाके देखेंगे या हमारी प्लेलिस्ट में देखेंगे तो ट्राइका प्लस मीटिंग के बारे में मैंने इन डिटेल बताया हुआ है। साथ ही साथ आपको Afghanistan का पूरा इशू समझ में आ जाएगा, हमने उसके ऊपर दो से तीन वीडियो बना रखे हैं, आप वो जाके चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट में। अब ये ट्राइका प्लस मीटिंग हो गई, या फिर आप इसको कहें मॉस्को फॉर्मेट के साथ भी आया था एक बार रशिया। तो इन सभी इंटरवेंशन से रशिया भी यहाँ पे बड़ा स्टेक होल्डर था, और USA का यहाँ से भाग जाना प्लस Taliban का सरकार में आ जाना, तो रशिया भी कहीं ना कहीं से इससे बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट हासिल करने वाला है और Afghan पे इसकी पकड़ भी मजबूत होने वाली है।
अब हम बात करते हैं पाकिस्तान की। तो देखिए पाकिस्तान Afghanistan में क्या चाहता था, तो सबसे पहले आपको समझना होगा ये जो पश्तून जो ट्राइब है Afghan की, ये पाकिस्तान के बॉर्डर से लगती हुई ट्राइब है और पाकिस्तान में भी काफ़ी पश्तून ट्राइब पाई जाती है। तो ये पश्तूनीज को जो है डायरेक्टली सपोर्ट कर रहा था पाकिस्तान, ताकि वो Afghanistan में अपनी स्ट्रेटेजिक डेप्थ बना सके। और Afghanistan में स्ट्रेटेजिक डेप्थ होने का मतलब है कि पाकिस्तान चाहता है कि भारत का वहाँ पे इन्फ्लुएंस ना हो, यही इसकी स्ट्रेटेजिक डेप्थ है, मतलब भारत वहाँ पे पिक्चर में ना हो। और काफ़ी हद तक आप देखेंगे तो ये सक्सेसफुल हो चुके हैं, यानी अब पाकिस्तान के पास स्ट्रेटेजिक डेप्थ है। Afghanistan जो है वो अब पाकिस्तान की पूरी तरह से पकड़ में है, प्रॉक्सी गवर्नमेंट वहाँ बनने जा रही है पाकिस्तान की। तो ये बहुत बड़ा बूस्ट है पाकिस्तान के लिए और India के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है। तो हम देखने वाले हैं India के ऊपर भी क्या इम्पैक्ट आता है। अब हम बात करते हैं India की। तो देखिए India के यहाँ पे बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स हैं और आप देखेंगे चाहे वो सलमा डैम हो, चाहे वो हमने पार्लियामेंट बनवा के दी हो, चाहे वहाँ पे स्कूल्स की बात करें, ब्रिज की बात करें, ब्रिजेस हमने काफ़ी सारे वहाँ बनवाए हैं। Zaranj Delaram हाईवे आपने देखा होगा, Zaranj Delaram हाईवे। तो इस तरह के हमारे बहुत सारे वहाँ पे प्रोजेक्ट हैं और India ने लगभग थ्री बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट कर रखा है Afghanistan में। और लास्ट बीस साल में India की वहाँ पे जो प्रेजेंस है वो काफ़ी पावरफुल रही है। लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि जो India ने वहाँ पे प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं उन सब के ऊपर खतरा होने वाला है, क्योंकि Taliban आ चुका है। और Taliban से जो India का रिलेशन है, India पहले कभी एक्सेप्ट करता ही नहीं था कि Taliban भी कुछ ऐसा है। अब जो सच्चाई है वो Taliban को एक्सेप्ट करना होगा, क्योंकि अब Taliban ही वहाँ की गवर्नमेंट है। वो हम बात कर चुके हैं हमारे पिछले वीडियोस में, आप देख सकते हैं पिछले वीडियो में। अब सबसे बड़ी बात आते हैं India के लिए क्या इम्प्लीकेशन होंगे अगर हम देखें Taliban का जब यहाँ पे पावर में आ जाता है, तो सबसे बड़ा जो सिक्योरिटी कंसर्न होगा India के लिए वो होगा जम्मू एंड कश्मीर में। तो जम्मू एंड कश्मीर में आप देखेंगे कि जो हमारे यहाँ पे हमने देखा था कि पहले जब हमें सर्जिकल स्ट्राइक करनी पड़ी थी तो हम पीओके की तरफ आराम से चले गए थे और वहाँ पे जो भी आतंकी ठिकाने थे उनको हमने डिस्ट्रॉय किया। लेकिन अब आप सोचिए यही ऑपरेशन अगर Afghanistan से वो करेंगे तो आप Afghanistan में कैसे पहुंचेंगे with the help of air space, क्योंकि वहां पूरा आपको बीच में पाकिस्तान क्रॉस करना है, Afghanistan भी है। तो इसका मतलब एक सेफ हेवन मिल जाएगा Afghanistan के नाम पे पाकिस्तानी टेरर आउटफिट्स को, और वहां से वो ऑपरेशन कैरी आउट कर सकते हैं। और जम्मू एंड कश्मीर और खास करके भारत की जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसके ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ने वाला है। दूसरा अगर हम बात करें तो जो इस्लामिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे काम कर रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में, उनका जो कॉन्फिडेंस है वो भी डेफिनेटली बूस्ट होने वाला है अगर Taliban की विक्ट्री की बात करें तो। तो ये भी एक बहुत बड़ा वो हो जाएगा। इसके साथ ही साथ हमने डिस्कस किया कि Afghan के प्रोजेक्ट्स, और इसमें मैं नाम लूंगा खास करके जो हमारा Zaranj Delaram हाईवे है या फिर हमारा जो पोर्ट है चाबहार जो ईरान में है, उसको हम कनेक्ट करके सेंट्रल एशिया की कनेक्टिविटी सोच रहे थे कि हम Afghanistan के थ्रू सेंट्रल एशिया को कनेक्ट कर देंगे, लेकिन अब Afghanistan जो है वो तालिबानीज के हाथ में है। तो ये देखना होगा कि भारत किस तरह से अपने जो इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट्स हैं उनको बचा पाता है, या फिर यूं कहें कि जो भारत का विजन था Afghanistan के लिए, Afghan led, Afghan owned, Afghan government, तो वो किस हद तक अब भारत उससे डेविएट होता है और नई सच्चाई जो है Taliban उसको कैसे स्वीकार करता है, ये सब तो फ्यूचर ही बताएगा। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आई होप आपको सारा समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में जब हम मिलेंगे तो बात करेंगे फर्दर जो भी नए डेवलपमेंट्स होते हैं specially related to the Afghanistan. तो हम इन सभी प्लेटफॉर्म पे आपके लिए मौजूद हैं। ForumIAS को आप ज्वाइन कर सकते हैं इनमें से कहीं भी, और जुड़े रहिए हमारे साथ और शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much.